36 गर में राहूल गांदी का ने PM मोधी पर वार किया और कोगनिस देख राहूल गांदी का इस वक्त बड़ा बया आना है उनका कहना है कि PM के सामने एक शब्द भी नहीं बोल सकते है सांसद राहूल गांदी का कह रहा है और इसके लावा देश में हो रही है लोकतंत्र की हत्या और पूरे देश में है डर का माहल राहुल गांदी का 36 गड़ में बड़ा बयान इसक्त सामने आया है उन्होंने पीम मोधी पर सीधा निश्वाना स्थाधा है और कहा है कि पीम के सामने सांसद एक भी शब्द नहीं बोल सकते और देश में लोकतंत्र की हत्या हो रही है पूरे देश में इस प्वक्त डर का माहल है ऐसा कहना है कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांदी का ऐसा कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांदी आज और कल शटीश गांदी पहुंची तो उन्होंने पृधार मंत्री नारेंद्र मोधी पर वार करते हुए कहा कि पीम के सामने एक शब्द नहीं बोल्सके सांसद और देश में इस्वाक्त पूरे देश में डर का माहौल है ऐसा कहना है राहुल गांधी का साफ तोर पर निशाना साधा है पुरे देश में डर का माहौल इस वक्त की बड़ी ख़वा चतिसगर से जहाँ पर कॉंग्रेस अदेक्ष राहूल गांदी ने सीधा निशाना साधाय प्रदान मंत्री रानित निवोधी पर कहा कि पी-म के सामने एक शब्द नहीं बोल सकते सांसर देश में हो रही है लोकतंत्र के हत्या पूरे देश में है डर का माहौल राहूल गांदी का इस वक्त बड़ा बयाँ चतिसगर से आप मोदा देकि दो देन के चतिसगर दौरे पर है राहूल गांदी इस वक्त की बड़ी कवाई चतिसगाड से राहूल गांधी दो दिन की दौरे पर है चतिसगाड में और इस दौरान उन्होंने आज धर्म मंत्री राहूल मंत्री पर पार करते हुए कहा कि पीम के सामने एक शब्द नहीं बोल सकते सांसत और देश में इस वक्त लोगतंद्र क हत्या हो रही है और पूरे देश में डढ़का माहल है ऐसा कहना है कॉंग्रेस सद्यक्षराहूल गांधी का इस वक्त की बड़ी कोषा तिसगर्ड से सीधा वार प्रिधान मंद्री रेलिंदर मोधी पर किया है कॉंगे से देक्ष राहूल गांधी ने और कहा कि सांसद पीम मोधी के सामने कुछ भी नहीं बोल सकते और जिसकी वैसे देश में लोगतंत्र के हत्या हो रही है और पूरे देश में सुख दर का माहूल है डाहूल गांधी का इस वक्त का बड़ा बयान छतिसगर से